देहरादून से कुछ दूरी पर स्थित लाखामंडल शिव मंदिर एक ऐसा चमत्कारी मंदिर जहां मृत व्यक्ति भी जीवित होते हैं। दोस्तों, विधि का विधान है कि जो भी व्यक्ति धरती पर जन्म लेता है उसकी मृत्यु निश्चित है। व्यक्ति की मृत्यु होने के तत्काल बाद ही उसकी आत्मा मनुष्य का शरीर छोड़ देती है और एक बार आत्मा शरीर छोड़ने के बाद वह उस शरीर में पुनः कभी प्रवेश नहीं करती, वह दूसरी योनि या दूसरे शरीर में ही प्रवेश करती है। इसलिए हमेशा कहा जाता है कि जो चला गया वो वापस लौटकर नहीं आ सकता। लेकिन जन्म और मृत्यु तो ईश्वर का खेल है और ईश्वर की मर्जी व उनके चमत्कार के आगे कुछ भी नहीं है। अगर भगवान चाहे तो उनके आगे सृष्टि के नियमों में भी बदलाव हो जाता है। जन्म मृत्यु से जुड़ी एक चौंकाने वाली बात करें कि इस दुनिया में मृत व्यक्ति भी जीवित हो सकता है। शायद आप इस बात पर यकीन ना कर पाएं, लेकिन आज आपको भोलेनाथ के एक चमत्कारी मंदिर के बारे में बताते हैं जहां अगर शव को लेकर जाया जाए तो आत्मा उस शव में पुनः प्रवेश कर जाती है। जी हां, इस बात पर विश्वास करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन यह सत्य है। तो दोस्तों, वीडियो में आगे की जानकारी जानने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले, ताकि इस प्रकार के रोचक जानकारी पूर्ण वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए और आप हमारे इस यूट्यूब परिवार का एक हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों, जिस चमत्कारी मंदिर की हम बात कर रहे हैं, दरअसल वह मंदिर देवभूमि कहे जाने वाले उत्तराखंड की राजधानी देहरादून से कुछ ही दूरी पर लाखामंडल नामक स्थान पर लाखामंडल शिव मंदिर स्थित है। मान्यताओं के अनुसार महाभारत काल में यहाँ पांडवों को जलाकर मारने के लिए दुर्योधन ने लाक्षागृह बनाया था। अज्ञातवास के दौरान युधिष्ठिर ने शिवलिंग की स्थापना इसी स्थान पर की थी, जो मंदिर में आज भी मौजूद है। लाखामंडल शिव मंदिर में मौजूद शिवलिंग को महामुंडेश्वर के नाम से जाना जाता है। मंदिर के प्रांगण में मौजूद इस शिवलिंग के सामने दो द्वारपाल पश्चिम की ओर मुंह करके खड़े हैं। माना जाता है कि कोई भी मृत्यु को प्राप्त किया हुआ इंसान इन द्वारपालों के सामने रख दिया जाता था और पुजारी द्वारा अभिमंत्रित जल छिड़कने पर वह जीवित हो जाता था। इस प्रकार मृत व्यक्ति यहाँ लाया जाता था और कुछ पलों के बाद वह फिर से जिंदा हो जाता था और जीवित होने के बाद उक्त व्यक्ति भगवान शिव का नाम लेता था और गंगाजल ग्रहण करता था। गंगाजल ग्रहण करते ही उसकी आत्मा फिर से शरीर त्याग कर चली जाती थी।
मंदिर की पिछली दिशा में दो द्वारपाल पहरेदार के रूप में खड़े नजर आते हैं और उन दो द्वारपालों में से एक का हाथ कटा हुआ है, जो एक अनसुलझा रहस्य बना हुआ है। मंदिर को लेकर कई अन्य मान्यताएं हैं। लाखामंडल में बने इस शिवलिंग की एक अन्य खासियत यह है कि जब भी कोई व्यक्ति इस शिवलिंग का जलाभिषेक करता है तो उसे इसमें अपने चेहरे की आकृति स्पष्ट नजर आती है। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखना बिल्कुल भी ना भूले। भगवान भोलेनाथ सब पे अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखे। जय भोलेनाथ।